दोस्तों, बिग बॉस सीजन 18 का दूसरा वीकेंड का वार और ऐसे में सलमान ने बता दिये शो के टॉप टू लगा आलिस और विविन डिसेना को सबसे बड़ा जटका क्या हुआ, कैसे हुआ, चलिए पूरी खबर हम आपको हमारी इस रिपोर्ट में बताएंगे लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने इन चानल को सबस्क्राइब जरूर करें और बेल आइकन को भी आप जरूर दबादें दोस्तो, बिग बॉस 18 के घर के अंदर वीकेंड के वार में, सलमान खान ने विविन डिसेना और आलस कौशिक को कहा कि तुम लोग इस शो के टॉप टू थे जब तुम लोग इस शो के अंदर एंटर हुए तो तुम को ये कहा गया कि तुम इस शो के टॉप टू बनोगे है ना ऐसे में विविन और आलस दोनों ने हा बोला लेकिन फिर सलमान ने कहा लेकिन दो ही हफतों में ये दिख गया है मुझे भविश्य का कि तुम दोनों टॉप टू बनने लायक नहीं हो दो हफतों में तुम दोनों ने जो कंटेंट दिया वो टॉप टू के लायक है ही नहीं क्यूं क्यूंकि तुम कहीं ना कहीं दोनों खोए हुए हो एलिस इस घर में सिर्फ इशा और अविनाच से बात करती है और उसका कोई content नहीं है तो वहीं विवन हमें पता ही नहीं चलता कि विवन घर में है या नहीं तड़का ही तो बना रहे हो दाल का और क्या कर रहे हो विवन कुछ भी नहीं बूल पाता सल्मान के आगे लेकिन फिर सल्मान कहते हैं कि पता है कौन बन सकता है इस शो का टॉप टू कंटेस्टेंट कौन होंगे वो दो फाइनलिस्ट जिनको लेकर मैं खड़ा होंगा यहां पर स्टेच पर ऐसे में सब ने कहा जी बताएं सर सल्मान ने चौकाने वाला नाम लिया सल्मान ने कहा कि बीते हफ़ते जिस तरीके से अविनाश ने और चाहत ने घर में अपना गेम जमाया जिस तरीके से तुम लोगों ने चाहत को हर बात पे टार्गेट करा चाहत इस शो में बहुत स्ट्रॉंग जा रही है और अविनाश ने तो कमाल ही कर दिया तुम सब के खिलाफ गया और बिग बॉस ने उसको जेल में भेज कर बहुत बड़ी पावर दे दी जिससे ये साफ होता है कि ये दोनों इस शो में रहकर कंटेंट दे रहे हैं और ये दोनों ही इस शो के टॉप टूब बनने के लायक है नहीं वो लोग जो की बहुत बड़े बड़े नाम खुद को मानते हैं लाडला मांगते हैं और ये सोचते हैं कि फैन्स हमें सपोर्ट करेंगे नहीं फैन्स उन्हीं को सपोर्ट करेंगे जो कंटेंट देंगे और तुम दोनों कंटेंट के नाम पर कुछ नहीं दे रहे हो आप क्या कहेंगे आप अपनी राए हमें कमेंट्स में जरूर लिख कर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करना अपना भूँ